यूपी की राजधानी लखनाओं की कचैरी में उस वक्त भगदर मच गई जब वहाँ भम धमाका हो गया वजीर गंज कोर्ट में कुछ वकीलों पर हमला किया गया इस धमाके में कई वकील घायल हो गई इस हमले में निशाना बनाए गए थे बार एस्चोशेशन के पदादिकारी संजीव लोधी बताय जा रहा है कि लोधी को लक्षे करके तीन बम फैके गए थे जिसमें से एक ही फटा और दो बम बिना फटे ही रह गए अगर ये बम फट जाते तो गंभीर हादसा हो सकता था मिल रही जानकारी के मुताबिक वकील संजे लोधी अपने चैंबर में बैठे हुए थे तकरीबन पोने 12 बज़े के करी एक युवक ने उन पर बम से हमला कर दिया हादा कि इस हमले में वकील संजे लोधी बाल बाल बच गए लेकिन बम चलाने वाला मोकी से फरार हो गया वहीं वकील संजे लोदी ने कोर्ट परीसर में हुई इस घटना पर सुरक्षा पर सवाल खड़े कर दी और कहा कि इस हमले में कुछ लोग घायल हुए हैं उनके हाथ में भी छर्रा लगा है साथी हमले के बाद आरोपी की जल से जल गिरफतारी की भी मांग की है इस हमले के बाद ये सवाल खड़े हो गए है कि आखिर इतनी सुरक्षा के बाद कोई कैसे बम और असला लेकर अंदर आ सकता है इस बीच एक चश्मदीन ने ये भी दावा किया कि 8 से 10 बम फैके गए और हमलावरों के हाथ में पिस्टल भी थी संजीर लोदी के जुनियर साथी शाम सुंदर लोदी जिन्होंने बताया कि आजाज हमद और आजम खान के साथ 3-4 लोग आए और उन्होंने बम से हमलावरों शुरू कर दिया सुरू कर देते हैं सुदली बम ता क्या था और इधर से चार नंबर गेट की तरफ से भी आते हैं कुछ लोग जिसमें से तीन बम फटे हैं यहां पर तीन फटे हैं और करीब 8-10 बम यहां पर फ्रेके गए और जिससे जो है हमारे संजीर लोदी के सर पे चोट आई जिससे और प्रमोद लोदी जिनके पैर के पास बंग दगा और चार पास लोग मुझे पकड़ा जो कि पिश्टल लिये हुए थे और अंदाजा नहीं लगाया जाते हैं यहां के जो लोग वकील है और सब विवाद कल किसी बात को ले करके हुआ था लेकिन अब यहां शिकायत की ग सब्सक्राइब करके बात हो रहे हैं अभी तो हालत जीट है अगर वो थोड़ा सा इधर उधर हो जाता तो साइब जान जा सकी कि इस प्रकार से उपर आकर के सीधे बंग पड़ा आपको बता दे कि इससे पहले पश्चिमी उतरपरदेश के बिजनोर में भी एक कोट में इसी तरह की गोलाबारी की घटना हुई थी यानि ये सारी घटनाए उतरपरदेश सरकार पर एक सवाल खड़ा करती हैं कि आखिर इतनी सुरक्षा के बाब जू ऐसी घटना हो कैसे जाती हैं इस वीडियो पर आप भी अपनी राय रखिए साथी चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुन मत भूलिए